तो ओ दई बल्ला देख रहे हैं आप अच्छा दई बल्ला खाने का दिल कर रहा है कोई बात नहीं बना दूंगी जी जी बना रहे हो बना रहे हो दोन परी चलिए जी तो बनाते हैं दई बल्ला तो यहां पर मैंने जह वो देड़ सो क्राम मुंकी दूली दाल ले लिए देड़ सो क्राम औरत की दूली दाल ले लिए आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगे बहुत टेस्टी और हेल्दी वाले मैं आपको बनाने सिखाऊंगी एक तो fry करके सिखाऊंगी और दूसरा मैं less oil में fry करके सिखाऊंगी ठीक है न तो इसके लिए मैंने डाल को grinder में डाल लिया है और slightly coarse रखना है इसको मतलब थोड़ा खुरदूरा रखना है ज्यादा हमने इसको fine paste नहीं बनाना है उससे बहलो में बहुत ही टेस्ट आ जाता है अब आप देखिए मैं इसको beat करते रहूंगी करते रहूंगी जब तक कि दाल का जो size डबल नहीं हो जाए और थोड़ा आप देखेंगे कि यह color भी change करेगी सबसे main part इसका यही हो कि हमने इसको beat बहुत अच्छे से करना है कि आप देख सकते हैं कि दाल का जो color है वो काफी change होने लग गया है और इसमें bubble भी बनने लग गया है beat करते रहेंगे इसको अपी में तुपो लग भर हो जाते हैं लग दत्वाते आते पूछो ना कितनी बाते पड़ी है दिल में हमारे दिल को डारे आरे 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 यह देखें दाल का color काफी change हो गया है अब मैं इसको चेक करूँगी कि यह light हो गई है थोड़ी तो देखें पानी में हम थोड़ा इसको डाल करेंगे चेक तो यह उपर आ गया है इसका मतलब यह है कि यह काफी light हो गई है इसके बाद मैं यह पर जो है वो दाल में थोड़ा एक इंच जिंजर का टुकड़ा जो है वो इसको ग्रेट कर दूँगी बहुत बारिक रखना है इससे क्या होगा कि जो डाल की जो बादी होती है वो नहीं रहेगे अद्रग इस लिए डालना जरूरी है और इससे टेस्ट की काफी इन्हेंस हो जागा है और फिर मैंने यहां पर फाइफ जो है वो ग्रेन चिलीज को बहुत अच्छी से चॉप कर लिया है वो भी डाल दिया है सॉल्ट एड कर दिया है अब इसको मिक्स कर दू पर अपने अंगलियों पर पानी लगा लेंगे इसके बाद हम ऐसे ही चोटी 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 पकोड़े टाइप जो है वो लेकर के और और ऐल में एड करते चले जाएंगे यह देखे फ्राइब हो रहा है लगता है मेरे माईक को भी फ्राइब होना होने का दिल कर रहा है यहाप मैंने इस उनको प्लिप कर दिया है मैंने मस्टर्ड ओयल यूज किया है आप चाहें तो कोई भी वेच्टेबल ओय यूज कर सकते हैं कलर इसलिए इसका येलो येलो सा दिख रहा है क्योंकि मैंने मस्टर्ड ओल यहां पर यूज किया है अब पानी जो मैं भलो का पानी है उसमें मैं सॉल्ट एड करूंगी और हिंग एड करूंगी इससे क्या होगा कि जो भलो में और टेस्ट ज्यादा आजाए मैं वन बाई निकाल करके पानी में ट्रांसफर करती रहूंगी बहुत कैरफूली आपको ये प्रोसेस करना है कभी-कभी ऐसा होता है कि भले जो होते हैं वो ब्लास्ट कर जाते हैं तो इसलिए अपने पेस का काफी हैल रखी अब देखिए मैं आपे जो है ये अपे में कर ली लिया है मै इसमें बहुत कम और ये साथ बनाऊंगी मैंने आइड कर दिया इसमें थोड़ा-थोड़ा हमें स्पून की हेल्प से इसमें भल्लो का बैटर एड़ करूँगी इतना ही डालना है कि शेप में एड़्जस्ट हो जए थोड़ा सा मैंने ब्रश की हल्प से और उपर भी लगा अभी मैंने इसको ढग दिया है, फ्लेम हमें थोड़ इसी slow to medium रखनी है, यह देखे काफी fluffy और बहुत अच्छे दिखाई दे रहे हैं, मैं इसको flip करते चली जाओंगी one by one, वापस से मैं इसको cover कर दूंगी, अब मैं पांच मिनट बाद मैंने इसको देखा है, इसको check करें के हो चुक है, इसको भी मैं transfer करूंगी यह इंग और salt के पानी में, जाओंगी one by one करके मैंने सारे transfer कर दी हैं, अब यह वापस से यही process करेंगे, और मुझे डालने की ज़रूरत नहीं पड़े थी किस मैं already था, और देखें थोड़ा सा brush से मैं उपर की साइड पर लगा दूँगी, वापस से मैंने इसको lid cover कर दिया, यह देखें, कापी spongy और बहुत मतलब light weight लग रहा है यह देखें आप, मैंने इसको transfer कर दिया है, वैसे मुझे अपे मेकर वाले जो जादा अच्छे लगे हैं, तो आप भी बताएगे कि आपको कौन से समझ जाने वाइसे टेस्ट दोनों का सेम था, मैंने यहां पर कुछ ब्राइड स्पाइसे ले लिए हैं, जो मुझे भलो के उपर से स्प्रिंकल करना होगा, इसके लिए मैंने बुना कुटा जीरा ले लिया है, नियुक्त है यह, युट जीर राइच चली फ्लेर ले लिया है। काला नमक ले लिया है। मैंने जो शुगर के पाउडर बना लिया था दही मैं एड्य करने के लिया, और चाट मसाला भी लियाता, अब मैंने थोड़ा काला नमक एड़ कर दिया इसमें वीट कर दूंगी यह मैंने होमेड दही लिए आपको पता ही कि मैं होमेड यूस करती है ब्लैक सॉल्ट और शुगर पाउडर एड़ करने से दही का टेस्ट बहुत ज्यादा इन्हेंस हो जाता है तो आप यह जरूर एड़ करिए स्कोप कर एड़ करना मत भूलिएगा अब बारी है सर्फ करने की तो देखिए यह मैंने अपे मेकर के ले लिए है फ्री और एक मैंने ले लिए है फ्राइड जो इसका कलर थोड़ा चेंज दिख रहा है वो मेरा फ्राइड है तो उपर से मैं या पे कर्ड इस पे डाल दूंगी यह देखिए बहुत बहुत ज्यादा यमी और डिलिशेस बने थे आप भी जरूर ट्राय करिएगा मेरा खयाल से कोई एक ऐसी लेड़ी होगी जिसको देखिए बहुत नहीं पसंद होगा जरूर पसंद होते हैं तो आप भी यह ट्राय करिए यह देखिए यह मैंने डाबर की होममेड इमली सॉस ले लिए आप घरी बनीवी भी ले सकते हैं वैसी इंस्टेंट है तो यह मैं पास फ्रिजमा मौजूद थी पहले से इसलिए मैंने ले लिए मैंने इसके पुदीने की चटनी भी डाल दिये अब मैं यह सॉस आइड करूंगी उपस ज्यादा निकल गी अब बार ये कुछ स्पाइसे स्प्रिंगल करने के आप में रैचली प्लेक्स स्प्रिंगल कर दी है थोड़ा चाट मसाला स्प्रेड कर दिया है अब ये मैंने जो भुना कुटा जीरा लिया था मैंने वह भी आटके दिए ये मेंन इंग्रीडियंट्स है जो हमें ये स्पाइसे लेने ही लेने होते हैं और ये देखें बनकर बिलकुल रेडी है बहुत जल्दी बन जाने वाली रेसिपी है ये बहुत डिलिश्यस लग रहे हैं जितने यह दिखने में डिलिश्यस लग रहे हैं यदि यदि करीए खाने में और भी ज्यादा अच्छ थो जब मैंने जसके लिए बनाएं तो जाहर है मैं उसको टेस्ट भी करवाऊंगी और पिटबैक लोँगी ताकि मेरे यूटीव फैमली को पता चले कि जो यह डई बल्ला है वो क्यासे बने हैं ठीक है जैसे भी आज डई बल्ला सी क्रेविंग हो रही थी तो मैंने सोचे चलो बनाई देती हूं अभी मैं पहले मैं टेस्ट करती हूं कि कभी कुछ गलत हुआ तो मैं पहले ही ठीक कर दोगी लेकिन ऐसा होगा नहीं क्योंकि नेक्स्पेरियंस है मेरे को के अच्छी बने होंगे याम लजीज बहुत जबर्दस बने इग स्पेशल पर आप बना सकते हैं इस रेसिपी को चलो तो ट्राय करवाते हैं यह ली जी जी आपके दही बल्ले बने पर तयार है जो चेक करके तो बताईए कैसे बने वाओ बहुत अच्छी है यह समने बीकनेर पर है दे लास्टी बहुत अच्छी है इसे तो मेरे को पसंद नहीं है लेकिन जी अब मैंने आएं तुम्हारे बनाएगा आपके बहुत अच्छी लगी बहुत अच्छी है दॉट अच्छी है आँचाओं। अच्छी लगी मनज़ना इसे जी अच्छी है अच्छीबड़ाोंची बहुत अच्छीब़ा और आपके वीडियो कासी लगी ज़ुरूंट हवत आई और मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज इसको लाइक शेयर कमेंट करना बद भूलना ऐसी एजी और टेस्टी रेसिपिस के लिए प्लीज फॉलो माई चैनल जिसका नाम है जोयास कुकिंग पैशन ऐसी अच्छी वीडियो मैं आपको जरूर अपलोड करती रहूंगी तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए ओके बबाए अलाफेज